हेलो गाइज मेरे नाम अगिशेक राज है और आपका स्वागत है हमारे प्यार चनल यूर स्टड़ी पर आज हम क्लास 7 के साइंस के थर्ड चैप्टर फाइबर टू फैब्रिक का रिवीजन करेंगे और उसके कोश्चेन एंसर को देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले हम चैप्टर का रिवीजन कर लेते हैं वूल कमस फ्रम दस फ्लीस ऑफ सीप गोट याक और सम अधर अनिमल्स ओल कहां से आता है तो सीप के गोट के याक के और कुछ अन्य जानवरों के फ्लीस याता है यानि कि हैरी स्कीन से आता है दूसरा है वाइज दस देखेंग बेर हैर ओन देर बड़ी दा ओल इल्डिग अनिमल्स बेर हैर ओन देर वड़ी बिकास हेर ट्रैप अलॉट अफ एर पूर कंड़कर अफीट सो हेर किप दीज अनुवर वार्म जो वूल देने वाले जानवर होते हैं वह अपने शरीर पर बाल इसलिए रखते हैं क्योंकि ब मौल हवा को च्रहां करता है और हवा किया है हीट युट का प्वर कंड़क्टर है इसलिए हैर क्या करता है उन जयनवरों को गरम रखता है वायरम रखता है वूल वूल गूने फैबर टुट हैं которой vital aircraft reicht होता है सब की रापता है और चौथ है राइक है रइड्व्य त्थ़ औ जो तरह के फैवर का होता है। फाइर में गलते हेर फाइब फाइब कर दो नके के लिए, अब है उड़ी छोटे छोटे धे होते हैं। हुआ ही फाइबर देते हैं प्रदान करते हैं उनको बनाने के लिए अब है वाट इस सेलेक्टिव ब्रीडिंग दप्रोसेस आप सेलेक्टिंग पैरेंट्स फॉर अब्टेनिंग इस्पेशल क्यरेक्टर इन दियर आफ्स्प्रिंग सच अज शॉफ्ट अंडर हेयर इन सीप इस offense सेलेक्टिव ब्रीडिंग इस परीव्य किरियामे अपने ऊफ्ष्प्रिंग में कुछ खास तरह के खर कारेक्टर को पाने के लिएallo पैरेंट्स को चुना जाता है इसी को खाई जाता है सेलेक्टिव ब्रीडिंग Dok is common in Tibet and Ladakh angora wool is obtained from angora gore found in hilly region like Jammu and Kashmir याक का जो उन होता है वा तिबत और Ladakh में common है अंगुरा का जो उन होता है वा अंगुरा गोट से पाया जाता है और वा जम्मु कश्मिर जैसे घाटी छेतर में पाया जाता है Lama and alpaka found in South America also Ulll. अब आप से कोई question पू सकता है where does the llama and alpaka found Lama and alpaka कहां पना पे पाये जाते है तो South America में पैये जाते है तो the under fur of Kashmirी goat is soft of it is woven into fine salts called pashmina sauce the hair on the body of camel is also used as wool. जो कस्मीरी गोर्ट का अंडर फूर होता है वह सफ्ट होता है, मुलायम होता है और इसको छोटे-छोटे सॉल में बुना जाता है और इसको हम क्या कहते हैं पाश्मीना सॉल, बहुत ही एक्सपेंसिव होता है, अब हाव तो अब्टेन उल, अब उल को प्राप्त क प्राप्त करने के लिए भेर को क्या किया जाता है और उनके बालों को काटा जाता है और उससे बूल बनाया जाता है, अब हम कुछ ब्रीट के नाम देख लेते हैं, सीप के प्रजाती के नाम देख लेते हैं, उनके उल का क्वालिटी देख लेते हैं, कहां पर पाई जाते ह इसका या राजस्तान और पंजाब में पाए जैता है दूसरा है रामपूर बुशायर इसका ब्राउन कड़ का फ्लीस होता है और यह यू प और हारियाना एच पी मैंनला हीमाचल परदेश में पाए जाता है तीसरा है नाली यह इसका प्रियोक्त के जाता है यह राइजिश्तान अडियाना और पंजाब में पाया जाता है। तौथा बखरवाल खंपको ऑख鍊 öl। के लिए प्रोक्षिक हमें राभार फिर HOR parler अब हुमें लियावी स्थे कॉरिश के बना कॉछ कब गज्चानिप होता है पहले सीरिंग किया जाता है उसके स्कोरिंग किया जाता है उसके स्कोरिंग किया जाता है बर्स को हटाने के लिए हमने चैप्टर में पढ़ा था डाइंग फाइवर इंटी डिफरेंट कलर और बिभीन कलर में उसको फाइवर को डाई किया जाता है उसके बाद उससे स्कीन कर लिया जाता है तो फ्लिष ऑफ सीप इस चांच या फिर किसी भी जानवर के सरीर का जो अपर मोस्ट लेयर होता है स्कीन का वर्ड डेड होता है shearing does not hurt sheep because the uppermost layer of skin is dead, shearing से sheep को कोई हानी नहीं पहुचती है क्योंकि उसका जो उपर परत होता है इसकीन का वह डेड होता है, अब है what is scoring, the sheared skin with hair is truly washed in tanks to remove grease, dust and dirt, this is called scoring उसमें से grease, dust or dirt को हटाने के लिए sheared skin को धोया जाता है, टैंक्स में, issue को क्या कहा जाता है, scoring कहा जाता है अब है what is sorting, the hairy skin is sent to a factory where hair of different texture are separated, this process is called sorting इसके बाद जब हो दिया जाता है उसके बाद इसको फैक्टरी में भेजा जाता है जहां पर बीभीन तरह के texture वाले fibers को अलग-अलग छाटा जाता है, separate किया जाता है, what are birds, the small fluffy fibers are called birds, जो छोटे-छोटे fibers fleece पर हो जाते हैं उसको क्या कहा जाता है, बर्स कहा जाता है अब है, the fibers are straightened, combed and rolled into yarn, the longer fibers are made into wool for sweaters and the shorter fiber responds and woven into woolen cloth जो fibers होते हैं अब उनको straight किया जाता है, combed किया जाता है और yarn उनसे बनाया जाता है और जो बड़े-बड़े fiber होते हैं उनसे sweater के लिए उनका उनका प्रेयोग होता है, जो आप मार्केट से खरीजते हैं और छोटे-छोटे fiber से woolen cloth बना दिये जाते हैं अब what is occupational hazard, wool industry is an important means of livelihood for many people in our country, but sorter's job is risky as sometimes they get infected by a bacterium anthrax which causes a fatal blood disease called sorter's disease such risks faced by workers in any industry are called occupational hazard मतलब कि basically इसके जो मतलब है कि जो workers होते हैं, sorter's workers होते हैं मतलब छोटे-छोटे मजदूर काम, मजदूर वाले काम जो करते हैं, वह जो risk face करते हैं, जैसे कि इसमें bacterium का face करना होता है, anthrax और उसके करन क्या होता है, fatal blood disease होता है, इस तरह के risk face किये जाते हैं, workers के द्वारा किसी भी industry में इसी को occupational hazard बढ़े जाता है what is sericulture, अब हम सिल्क के बारें पढ़ेंगे, what is sericulture, the rearing of silkworm for obtaining silk is called sericulture मतलब, silkworm को पालना, silk को obtain करने के लिए, इसी को क्या का जाता है, sericulture का जाता है, अब हम जानेंगे, life history of silk moth the female silk moth lays eggs from which hatch larvae which are called caterpillars or silkworms, they grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of life history called pupa, its first waves अब सबसे पहले क्या होता है, female silk moth अंडे देती हैं जिसमें लारवे निकलता है, जिसको हम caterpillar or silkworm कहते हैं और वो size में बढ़ता है, और जब वो रेडी हो जाता है अपने जीवन के दूसरे चरण में जाने के लिए, जिसको हम pupa कहते हैं तो वो एक नेट, एक जाल बुनता है अपने आपको होल्ड करने के लिए, then it swings its head from side to side in the form of figure 8 जैसा कि आमने पारा था कि उसके बाद वो क्या करता है अपने, शीर को 8 figure होता है उसके रूप में और घुमाता है जो कि प्रोटीन का बना होता है और जो exposed हो जाता है, air से hard हो जाता है और silk fiber बन जाता है Soon the caterpillar completely covered itself by silk fiber and turned into pupa और बाद में क्या होता है, caterpillar अपने आपको पूरी तरह silk fiber से ढख लेता है और pupa में बदल जाता है This covering is known as cocoon, और यहीं covering को क्या कहा जाता है, cocoon कहा जाता है pupa becomes moth inside the cocoon और इस cocoon के अंदर pupa moth बनता है, silk fiber are used for waving silk cloth और silk fiber का प्रयोग किया जाता है, silk cloth को बुनने के लिए और आपसे यह भी question पूछा जा सकता है कि कहां पर cocoon, pupa moth में बदलता है, तो cocoon के अंदर, inside the cocoon the silk fiber is obtained from the cocoon of the silk moth, silk fiber कहां से प्राप्त किया जाता है, तो silk moth के cocoon से प्राप्त किया जाता है silk fiber के example देख लेते हैं, ता सार silk, मुगा silk, को सा silk, मलबेरी silk, इसमें से जब सब से common कौन है, मलबेरी silk common है from cocoon to silk, अब silk से cocoon किस तरह बना जाता है, for obtaining silk, silk को पाने के लिए प्राप्त करने के लिए moths are reared, मतलब moth कीरों को पाला जाता है, and their cocoons are collected to get silk thread, और इनके cocoon को collect किया जाता है, silk thread को get करने के लिए, मतलब पानी के लिए, process, अब इसका process भी होता है, step one क्या होता है, silk one को पालना है, step two होता है, उससे silk बनाना है, परिकिरिया होता है, अब what is reeling the silk, the process of taking threads from the cocoon for use as silk is called reeling the silk, चिस परिकिरिया में cocoon से thread निकाला जाता है, silk के रूप में प्रयोग करने के लिए, उसी को reeling the silk कहा जाता है, reeling is done in a special machine which will unwind the threads or fiber of silk from the cocoon, reeling कुछ खास तरह के machine से किया जाता है, जो कि cocoon से fiber को अलग छाट देता है, silk fiber उसके बाद क्या होता है, उससे silk thread बनाए जाता है, अब कुछ other important points जान देते हैं, scientific name of mulberry is moras alva, scientific name mulberry के क्या है, moras alva है, the cultivation of flowers is called flory culture, हम question answer में देखेंगे flory culture, उसके बारे में मैंने इसी में बता दिया है, कि flowers cultivation को क्या कहते है, flory culture कहते है, rearing of honeybees on a large scale to obtain honey is called apiculture, और honeybees का पालन करना, बड़े पैमाने पर honey को प्राप्त करने के लिए इसको apiculture कहते हैं, जिस तरह इसमें seri culture होता है, इस तरह honeybees में भी apiculture होता है, the growing and cultivation of trees is called silviculture, और trees का बढ़ाना ग्रो करना और उनका cultivation करना, इसको क्या कहा जाता है, silviculture कहा जाता है, cultivation of mulberry leaves for silk production is called more culture, और silk production के लिए mulberry leaves, mulberry के पतों का cultivation करना, more culture खालाता है, science and art of cultivating plants and livestock is called agriculture, और plants को और life stock को cultivate करना के जो विज्ञान होता है और art होता है, इसको क्या कहते है, agriculture कहते है, क्रीशी, अब हम चलते हैं, NCRT के exercise पर, पहला नंबर है, कुछ rhymes दिया हुआ है, पहला rhyme है, Baba, Baba, black sheep, have you any wool? और दूसरा है, Mary had a little lamb whose flesh was white at the snow, और इन राइम से answer देना है, इन दो questions का, पहला है, which parts of the black sheep have wool? मतलब पहले वाले से देखकर देना है, कि black sheep के किस भाग, कौन सा भाग, wool देता है, wool देता है, तो देख सकते हैं आप, The flesh or hairy skin of the black sheep have wool, जो black sheep का flesh होता है, या hairy skin होता है, वहीं wool देता है, वहीं wool रखता है, और वहीं देता है, What is meant by the white flesh of the lamb? The white flesh of the lamb means the white colored fur of the lamb, इसमें बताया गया है, इस rhyme में, कि Mary had a little lamb whose flesh was white as snow, इसनो की तरह white है उसका flesh, तो इस यहाँ पर flesh का मतलब पूछ रहा है, white flesh का मतलब, तो white flesh का मतलब क्या होगा, white colored fur of the lamb, अब देख सकते हैं, अब हम MCQ देख सकते हैं, The silkworm is a caterpillar larva, choose the correct option, तो इसमें होगा बोथ यह भी, silkworm caterpillar भी है, और larva भी है, अब है तीसरा, which of the following does not yield wool, इन में से कौन उल नहीं देता है, यानि कि उन नहीं देता है, तो woolly dog नहीं देता है, अब जो हता है, what is meant by the following term, इन terms को define करना है, पहला है, Rearing, it means taking care of hearts of animals which include feeding, breeding, grazing, etc., इसका मतलब होता है, कि जानवरों के समूं का देख भाल रखना जिसमें उनको खाना खिलाना हो गया, breeding हो गया, उनका चराना हो गया, अब दूसरा है, सीरिंग, the fleece of the sheep along with a thin layer of skin is removed from its body, this process is called shearing, जैसा कि हमने किताब में पराए था, कि sheep के बाल को हटाया जाता है, फ्लीज को हटाया जाता है, उसके thin layer of skin के साथ, उसके सरीर से इस process को इस प्रकिरिया को shearing काते है, अब है तीसरा, sherry culture, the rearing of silkworm on a large scale to obtain silk is called sherry culture, silkworm का पालन करना, बड़े पैमाने पर silk को obtain करने के लिए इसी को sherry culture कहा जाता है, अब बोल रहा है, पाच्वा नंबर में, given below is the sequence of steps in the processing of wool, which are the missing steps, मतलब इसमें sequence दिया है, प्रकिरिया का की silk, sorry, wool से, उल का जो प्रकिरिया होता है, उल को प्राप्त करने का उसको दिया हुआ है, और कुछ missing steps दे दिया है, उसी कम को भरना है, तो पहले searing होता है, यानि कि पहले काट लिया जाता है, मतलब चाट जाता है, बर्ष को चुनक के हटाया जाता है, उसके बाद बिभीन कल्लों में डाई किया जाता है, यानि कि यान बनाया जाता है, अब चाटा कोश्चन है, make sketches of the two stages in the life history of the silk moth which are directly related to the production of silk, production of silk से जो directly related to life history का, silk moth का life history का जो दो stage है, उसका sketch बनाई है, तो मैंने बनाया है, the two stages in the life history of the silk moth related to the production of silk are caterpillar spinning cocoon around itself and transformation of the caterpillar into pupa, जो दो stages हैं, life history के silk moth के, जो कि production of silk से related है, वो है, कि caterpillar जब cocoon को अपने चारो और spin करता है, बुनता है, और दूसरा है, जब caterpillar pupa में transform होता है, यानि कि बदलता है, तो इसका sketch बनाया है, देख सकते हैं, यह को कुन है, और यह को कुन विथ डेवलपिंग मॉथ, यह मॉथ बन रहा है, देख सकते हैं, और हमारे बुक में भी दिया हुआ है, आप बना सकते हैं, यह दो पीक्चर आपको बनाने होंगे, मैंने भी यहींस मॉरी कल्चर, एपिकल्चर, और सिल्वी कल्चर, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है, उसी से question पुछा हुआ है, इसमें से कौन दो टर्म है, जो कि सिल्क प्रोड़क्शन से related है, मैंने आपको बताया, कि सेरी कल्चर तो आप जानते हैं, इसकी सेरी कल्चर क्या होता है, इसकी सेरी कल्चर, तो यहां रिलेटेड है, और दूसरा क्या रिलेटेड है, तो मॉरी कल्चर, यानि की मल्बेरी का कॉल्टिवेशन करना, जैख सकते हैं, तर्म रिलेटेट तो सिल्क प्रोड़क्शन और सेरी कल्चर और मॉरी कल्चर, कॉल्टिवेशन अप मल्बेरी ल तू में क्या है मलबेडी लेज्स क्या हो जागा फूड ओफ सिल्क वर्म सिल्क वर्म का भोजन होता है तीसरा है याक याक क्या है उल इल्डिंग ये इनमल है यानिकी उन देने वाला जानवर है कोकुन क्या है इल्ड सिल्क फाइबर कोकुन से सिल्क फाइबर मिलता है अब इ कोर हो जाएगा यानि वास करना दूसरा है और तो फाहर हो जाएगा लॉनक च्रॉक्चर किस थ्रा तो फाहर हो जाएगा और ऑक्रॉस्स में लाि उल हो जाएगा इसके पत्ते सिल्क ओन के द्वारा खाया जाते हैं मलवेरी के पत्ते खाया जाते हैं तो देख सकते हैं और हैचेज फ्रम एग उफ मौथ मौथ के अंडे से जो बाहर निकलता है तो कैटरपिलर बाहर निकलता है यहां पर हमारा चैप्टर फीनिस होता है अगले लेक्चर से हम अगला चैप्टर फोर यानि की हीट उसको पढ़ेंगे सो ठैंक यू